उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव की सरगर्मी तेज होती जा रही है। गोरखपुर जनपद में प्रथम चरण में मतदान होना है। ऐसे में प्रत्याशियों के पास कम समय ही बचा हुआ है। कोरोना काल में हो रहे इस पंचायत चुनाव में सभी प्रत्याशी जनता के बीच पहुंचकर अपने प्रति समर्थन मांग रहे हैं। बात करें गोरखपुर जनपद के जिला पंचायत वार्ड नंबर 46 की, जहां सपा प्रत्याशी आलोक गुप्ता की, तो आलोक गुप्ता अपने क्षेत्र के अलावा पूरे जिले में अपने कार्यों की वजह से चर्चा का विषय बने हुए हैं। आलोक गुप्ता ने बिना किसी पद पर रहे क्षेत्र में सामूहिक विवाह, युवाओं में खेल, महिला उत्थान, धार्मिक आदि कार्यों की बदौलत अपनी अलग सामाजिक छवि बनाई हुई है। उनसे चर्चा की हमारे संवाददाता शुभम गुप्ता ने।
मौसम गर्म है, हवा भी तेज बह रही है, लेकिन एक और बयार देखने को मिल रही है, वह है उत्तर प्रदेश में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की राजनीतिक बयार। और हम पहुंचे हुए हैं गोरखपुर जनपद के वार्ड संख्या छियालीस जिला पंचायत सदस्य के रूप में सपा से एक उम्मीदवार हमारे साथ है जिनका नाम है आलोक गुप्ता। आपको बता दें कि सिर्फ क्षेत्र ही नहीं, इनकी जो चर्चा है वो पूरे ज़िले में हो चुकी है और काफ़ी चर्चा का विषय बने हुए हैं। आइए इनसे चर्चा करते हैं, क्या मुद्दे हैं इस बार के चुनाव को लेकर के, कैसे जनता के बीच जा रहे हैं, कैसी तैयारियां आपकी?
तैयारी बड़ी ही ज़ोरों शोरों पे है और तमाम हमारे क्षेत्र की जनता का बहुत ढेर सारा आशीर्वाद और प्यार मिल रहा है। निश्चित रूप से मुझे तो ऐसा महसूस हो रहा है कि पूरे उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जीत अगर किसी वार्ड की होगी तो छियालीस नंबर वार्ड की होगी, जो सपा का समर्थन भी मिला है। माननीय अखिलेश यादव जी के सपनों को हम सभी लोग साकार करेंगे। आने वाले 2022 के चुनाव में समाजवादी का सरकार बनाएंगे, माननीय अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाएंगे, ये हम सभी लोगों का सपना है।
सपा का समर्थन आपको तो मिल चुका है, लेकिन आपके कई सपा के जो साथी रहे हैं वो भी तैयारियों में थे, चुनाव की तैयारी कर रहे थे, उनका टिकट कट गया, टिकट आपको मिल गया, उन वो भी चुनाव मैदान में है। तो ऐसे गणित को, राजनीतिक गणित को आप कैसे साध रहे हैं?
देखिए, समाजवादी लोग हमेशा एक साथ रहते हैं। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं, उनको पार्टी के हित के बारे में सोचना चाहिए, माननीय अखिलेश यादव जी के सपनों के बारे में सोचना चाहिए, उत्तर प्रदेश के विकास के बारे में सोचना चाहिए और जिसको पार्टी ने समर्थन दिया है उसके साथ उसका सहयोग करना चाहिए और चुनाव में जीत हासिल करने का उनको सहयोग करना चाहिए। ऐसा नहीं हो पा रहा है, इसके लिए मैं मुझे बहुत खेद है, लेकिन जिसकी जो मानसिकता है वो तो करेगा ही करेगा।
जनता के बीच जा रहे होंगे आप, जनता से रूबरू हो रहे होंगे, तो जनता की बातों को आप सुन रहे होंगे, क्या लगता है क्षेत्र में कितनी कमियां हैं, कैसे आप बदलेंगे, क्या बदलाव आपके आने के बाद अगर जीत के आते हैं तो कैसे बदलाव देखने को मिलेगी?
देखिए, अभी तो राजनीति में मैं नया नया हूँ और जिला पंचायत चुनाव में कौन कौन से काम क्षेत्र के विकास के लिए आते हैं तो मुझको अभी जानकारी नहीं है, लेकिन जहाँ तक मेरा देखना है, सड़क, बिजली, पानी, नाली, तमाम सारी समस्याएं हैं जो गांव के लोगों को नहीं मिल पा रही है। मैं जीतने के बाद सबसे पहले गांव के हर चीज़, हर उस चीज़ पे काम करूंगा जो गांव के लोगों की समस्या बनी हुई है और उस पर काम करके और जनता के साथ रह करके उनका आशीर्वाद लेने का हमेशा प्रयास करता रहूँगा।
एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहेंगे, जब भी चुनाव की बात होती है, खास करके जब पंचायत चुनाव की बात होती है, तो यहाँ पे देखा जाता है स्थानीय मुद्दे हावी होते हैं, लेकिन उन्हीं मुद्दों में जाति का भी एक बड़ा फैक्टर माना जाता है कि जाति के आधार पर लोग साधने की कोशिश करते हैं। तो क्या लग रहा है आपको कि ये जातिगत मुद्दा आपके भी क्षेत्र में है?
बिल्कुल नहीं, हमारे क्षेत्र में कोई जातिगत मुद्दा बिल्कुल अब रह ही नहीं गया है। जनता सिर्फ और सिर्फ विकास के बारे में सोच रही है और जनता को अब कहीं ना कहीं ये महसूस हो गया है कि अगर क्षेत्र का विकास होगा तो आलोक गुप्ता के ही हाथों होगा, दोबारा किसी और के हाथ से नहीं हो सकता। इसलिए जनता हमारे साथ है और जनता मन बना चुकी है बड़ी जीत देने के लिए।
आपको बता दें कि हम धूप के नीचे हैं, मौसम गर्म है, लेकिन ये जो राजनीतिक मौसम है ये भी ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा और ये भी गर्म है। अब तो ये वक्त बताएगा कि कौन जीत का सेहरा किसके सर पे चढ़ने वाला है। तो हमारी ये राजनीतिक जो चुनाव की ये जो कवरेज है पंचायत चुनाव को लेकर के ये जारी है। बने रहिए आप सक्षम न्यूज़ इंडिया के साथ।
आप देख रहे हैं सक्षम न्यूज़ इंडिया, सबसे पहले सबसे तेज।